साथियों, एक मेरे ही गाँव में एक दोस्त का रिश्ता टूट गया क्योंकि वो बेरोजगार था, सुशील था, सुंदर था, लेकिन रोजगार नहीं था उसके पास, इसीलिए उसका रिश्ता टूट गया। तो रोजगार का एक ऐसा मैं आपको कंसेप्ट बताऊंगा और मैं पहुंच चुका हूं, देख सकते हैं पीछे सोनपुर के कौशल विकास वाले अड्डे पर। यहाँ पर क्या करना है, बना बनाया माल आपको मिलेगा, उसे क्या करना है, सिर्फ बेचना है और मुनाफा कमाना है। तो वीडियो में बने रहिए, स्किप नहीं कीजिएगा, ठीक है। जहाँ बात दो पैसे की हो तो वहाँ रुक जाइएगा, मुनाफे की हो तो रुक जाइएगा। चलिए देखते हैं क्या और कैसे आप मुनाफा कमा सकते हैं। चलिए देखते हैं इस कौशल विकास स्थान पर क्या-क्या होता है और क्या-क्या कामें होती है और कैसे आप इससे रोज़गार पा सकते हैं। अंदर जैसे ही प्रवेश कीजिएगा मैं दिखाऊंगा अगरबत्ती वगैरह कैसे बनती है। प्रांगण में प्रवेश करते ही आप देखेंगे कि पहला नंबर रूम में कुछ मशीनें की आवाज़ आ रही है। लैब नंबर पाँच लिखा हुआ है, पंखा चल रहा है और वहाँ पर एक लड़की कुछ बना रही है। दरअसल में वो बना रही है अगरबत्ती और इस अगरबत्ती के मशीन से कहीं ना कहीं आवाज़ के नीचे रोज़गार और सफलता की पहचान आपको दिख रही है। तो कुछ इस प्रकार से शुरुआती इसके प्रारूप है, कैसे बनती है अगरबत्ती। उसके उपरांत यहाँ पर ठीक उसी के बगल में रूम में आप देखेंगे तो नीचे लैब नंबर फोर है। नीचे आप देख सकते हैं ज़मीन पर किस प्रकार से रखी गई है अगरबत्तियों को सुखाया जाता है। उसके बाद ये, उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर पैकिंग किया जाता है अंतिम प्रारूप। अभी अब बात करेंगे व्यवस्थापक जी से, तो किस प्रकार की व्यवस्था होती है और किस प्रोग्राम के तहत ये चलता है?
ये प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना से प्रशिक्षण प्राप्त हुआ था अगरबत्ती बनाने के लिए, और भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी और छपरा के सांसद राजीव प्रताप रूडी जी का जो कंसेप्ट है कि लोकल को वोकल बनाना, तो वो देश में जीता जागता उदाहरण आपको सोनपुर में नजर आएगा कि यहाँ के स्थानीय महिलाएं जो अगरबत्ती बनाने के शिकायत अगरबत्ती बन भी रहा है और ये देख रहे हैं बगल में पैकिंग हो रहा है। और यहाँ स्थानीय अभी छः नौजवान हैं जो हम लोग के बीच के युवा हैं, वो दुकान दुकान जाकर ऑर्डर लेकर और ये बिक्री कर रहे हैं। तो ये हम तमाम आपके चैनल के माध्यम से हम लोगों से छपरा के और हाजीपुर और बिहार के सभी लोगों से हम अनुरोध करेंगे कि स्थानीय महिलाओं और युवाओं को रोजगार देने में अपना भूमिका निभाएं और स्थानीय स्तर पर जब बाबा हरिहर नाथ का अगरबत्ती, बाबा पातलेश्वर नाथ का अगरबत्ती, वैष्णो देवी और अम्बिका भवानी नाम से जो अगरबत्ती बना है, जो अगरबत्ती बना है उसका उपयोग करें और स्थानीय युवा और महिलाओं को रोजगार देने में अपना भूमिका निभाएं। बस में भी है,
युवा युवा कैसे जुड़कर इससे कमा सकते हैं या रोजगार पा सकते
महिलाएँ बनाएंगी और कोई भी सामान बनेगा बिक्री का होगा तभी तो आएगा।
हैं? अच्छा,
तो युवा बिक्री बनाने में मैंने कमाएंगे, इस वो उनका भी कमाई होगा और दुकान दुकान जाकर बेचेंगे तो एक दुकान, और अगर डायरेक्ट हम लोग डोर टू डोर भी बेचेंगे तो उसमें भी अच्छा खासा कमाने का एक रास्ता है इसमें।
अच्छा खासा मार्केटिंग भी है। महिलाओं से जानेंगे यहाँ पर वो क्या कर रही है और कब से कर रही है।
जानने की कोशिश करेंगे यहाँ पर। यहाँ पर है। आप कब से काम कर रही हैं मैडम यहाँ?
मैं मेरा साल भर हो गया यहाँ काम करते हुए।
अच्छा।
छः महीना का मैं ट्रेनिंग की हूँ और उसके बाद यहाँ पर मैं मुझे रोज़गार मिला है हम महिलाओं को जो घर में बैठी रहती थी काम काज में व्यस्त रहती थी वो समय निकाल कर मैं यहाँ काम भी कर लेती हूँ रोज़ अगरबत्ती भी बना लेती हूँ और कुछ पैसा का भी अपना जीविकोपार्जन हो जा रहा।
अच्छा। यहाँ हो जाता है अभी जो मेरे सामने आप देख रहे हैं इसे आप कह सकते हैं स्टोरेज। सारी सामानों के स्टोरेज यहाँ पर होते हैं तो हम जानेंगे। मुनमुन जी ये क्या है और यहाँ पर क्या व्यवस्था है?
बताए थे ना कि बिहार का पहला कौशल विकास का सेंटर है, जहाँ कौशल विकास का प्रशिक्षण भी होता है, सामान का उत्पादन भी होता है और ये अपना एक बिक्री केंद्र भी है।
हम्म,
लेकिन हम लोग मात यहाँ खा रहे हैं कि सभी लोग के ब्रांड का सामान चाहिए।
अच्छा।
हल्दी धनिया का तो वो बड़े कंपनी का ब्रांड हल्दी ही पीस के देगा ना।
तो ऐसा तो नहीं जैसे ब्रांड लोग खोजते हैं क्योंकि उसकी गुणवत्ता अच्छी होती है यहाँ की गुणवत्ता की गारंटी?
ऐसे नहीं है। लोग एक पहले के लोग में था ना कि पहले मोटा अनाज लोग खाता था, अब केवल उसको कहें कि बहुत ही चिकन खाने, जो सब देहाती शब्द होता है, चिकन शब्द खाने के बारे में सच्चाई से दूर हो चुका है।
हम्म, अच्छा।
बाजार में हल्दी ही बिकता है ना, और भी जब ब्रांडेड हल्दी ही टुकड़े के डालता है ना बाजार में, जो अस्सी रुपये किलो या नब्बे रुपये किलो हल्दी है, लेकिन वो दो सौ अस्सी रुपये किलो बिकता है।
हम्म, अच्छा।
तो क्या उनका खर्च कहाँ जाता है? एक टीवी में जो ऐड आता है, जो बहुत बड़ा खूबसूरत पैकिंग जी होता है, तो वो पैसा तो हम ही लोग को देना पड़ता है ना।
हम्म, अच्छा।
तो हम लोग क्या है कि डायरेक्ट शुद्ध सामान उत्पादन किए और डायरेक्ट कस्टमर को दिए, तो हम लोग अगरबत्ती के साथ
तो कस्टमर को भी फ़ायदा है कम दाम में मिल रहा है।
कम कम दाम में मिल भी गया और सब हंड्रेड परसेंट शुद्धता की गारंटी है, हंड्रेड टेन परसेंट की शुद्धता की गारंटी है।
और लोकल को वहाँ पर कहीं ना कहीं रोज़गार मिल रहा है।
और लोकल के वोकल बनाने का जो नरेंद्र मोदी जी का, रूडी जी का कंसेप्ट है, वो आपको जीता जागता उदाहरण यहाँ मिलेगा। यहाँ चना अगरबत्ती तो महिला काम कर ही रही है, साथ साथ मेरा मिशन पर काम चल रहा है। यहाँ देखिए हल-, हल्दी, मिर्चा, सत्तू, बेसन, ये सब भी बनाने के फेर में है।
हम्म,
लेकिन हम लोग क्या है कि सही होकर गलत चीज़ से लड़ने का कंसेप्ट हो रहा है हम लोग का।
अच्छा।
जो केमिकल फेंट कर, रंग फेंट कर जो मसाला तैयार कर रहे हैं, सत्तू में फेंट कर, लेकिन हम लोग ओरिजिनल होके और डुप्लीकेट से लड़ रहे हैं।
लोगों के स्वास्थ्य से जो खेला जा रहा है कहीं ना कहीं लोकल के जिसे जोड़कर उसे ठीक करने की देखा जाए। देखिए सामने की तरफ़ सारे सामान यहाँ पर स्टोर किया गया है यहाँ पर कुछ लोग भी आए आप कहाँ से आए हैं?
जी हम बिदुपुर बिदुपुर बाज़ार से आए हैं।
जी।
जी।
यहाँ किस लिए आए हैं?
यहाँ पे आए हैं सेल्समैन के काम करने के लिए।
अच्छा। ये आए हैं बाहर से यहाँ के सामान को वहाँ पर प्रमोट करेंगे यानी बेचेंगे। क्यों आए यहाँ पर? कैसा सामान लगा ब्रांड के मुकाबले?
जो ब्रांड अच्छा है और क्वालिटी है। हम मार्केट में गए थे तो वहाँ पे जो कुछ ब्रांडे हैं जिसमें जो तिल्ली है कम है और प्लस उसमें बाँस का जो वो से बना हुआ है यहाँ पे जो सॉफ्ट है अच्छा पकड़ जल्दी लेता है सब करके हम डेमो भी दिए हैं।
हम्म, मतलब ज़बरदस्त है यहाँ पर सारी सामानें आप देख सकते हैं और बहुत सारा यहाँ पर ब्रांड है।
जी।
यानी बाबा हरिहरनाथ के नाम से है, आप काल रात्रि के नाम से देख सकते हैं और साथ ही साथ पातलेश्वर, अंबिका भवानी, ये तमाम नामों से यहाँ पर अगरबत्तियों को किया जा रहा है। और जहाँ तक मैंने फिर से बताया और इन्होंने बताया भी कि इस क्षेत्र को और आगे बढ़ाएँगे और सत्तू से लेकर तमाम तरह की बड़ी वगैरह बहुत सारी चीज़ें जितने भी है जो लोकल में जो ब्रांडेड आ गए हैं उसमें मिलावट, उस चीज़ को कहीं ना कहीं ख़त्म करेंगे। लेकिन लड़ाई बहुत लंबी है जिसमें आप लोगों का साथ बहुत ज़रूरी है। प्रधानमंत्री मोदी और यहाँ के स्थानीय सांसद रूडी जी हमेशा से कोशिश कर रहे हैं कि यहाँ स्थानीय लोगों, महिलाओं हो या युवाओं को रोजगार मिले और यहाँ पर रोजगार के साथ साथ यहाँ पर ही प्रोडक्शन हो। आप छोड़ दीजिए मोदी जी को, आप छोड़ दीजिए रूडी जी को, वो आज हैं कल नहीं रहेंगे। लेकिन हाँ, ये जितने भी महिलाएं देख रही हैं वो रहेंगे, इनके साथ समस्या रहेगी, वित्तीय समस्या रहेगी, तो ज़रूरत हो जाती है हमारी और आपका अपना सामाजिक कर्तव्य बन जाता है कि इनको सबल बनाया जाए। सबल कैसे बनाया जाए? जो यहाँ पर सामानें हैं वो लोकल महिलाएं बना रही है, आपके माता बहन वो सब बना रही है, तो क्या करना है आपको? उपयोग करना है और इसको प्रचार करना है। मुझे ज़्यादा बोलने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आप इस बात को समझते हैं।